Hello friends, Sonarpur rabbit farm में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज का जो वीडियो टॉपिक होने वाला है वो है mites problem. फ्रेंड्स, mites के हम दो तरीके का ट्रीटमेंट बताएंगे, एक है आयुर्वेदिक और दूसरा है एलोपैथिक। तो आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट्स आप लोग डॉग के ऊपर भी इस्तेमाल कर सकते हो एंड it's really work. तो without skipping this video you can watch till the end. और रैबिट्स के सबसे जानलेवा बीमारी में से ये एक है। तो सिम्टम्स देखने के बाद जितना जल्दी हो सके ट्रीटमेंट स्टार्ट कीजिएगा। तो गाइस, इस बीमारी का जो सबसे पहला सिम्टम होता है वो यही होता है कि उसका जो बॉडी में से फाड़ निकलने लगता है और के नीचे और बॉडी के ऊपर डैंड्रफ दिखाई देता है। ये पहला स्टेज होता है। दूसरी स्टेज पे थोड़ा-थोड़ा फाड़ उठ जाता है और कहीं-कहीं पे क्लियर स्किन भी दिखाई पड़ता है। जो सेकंड स्टेज होता है तो उनमें से स्किन के ऊपर घाव दिखाई पड़ते हैं, रैशेस दिखाई पड़ते हैं। और इस स्टेज में रैबिट थोड़ा सा खाना खाना भी छोड़ देता है और अनकंफर्टेबल फील करता है केज के अंदर या फिर बाहर कहीं पे भी, तो उसका पूरा बदन में खुजली होने लगता है। थर्ड स्टेज पे उनका पूरा बदन साफ दिखाई पड़ता है, पूरा बॉडी क्लीन हो जाता है। और अगर इस स्टेज पे भी ट्रीटमेंट नहीं किया गया तो एक हफ्ते के अंदर रैबिट मर जाता है। पिक्चर में दिखाए हुए इस इंसेक्ट्स के कारण ही mites होता है। जो रैबिट्स मिट्टी के ऊपर रहता है तो उनको mites होने की चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाता है, जो कि कॉलोनी सिस्टम में रहता है, क्योंकि उन लोगों का जो हाथ पैर होता है वो हमेशा गंदा होने लगता है। जैसे कि मैं हर एक वीडियो में बोलता हूँ, रैबिट्स को ज़्यादातर टाइम केज के अंदर ही रखिए और ये उनके लिए सेफ भी होता है और हाइजेनिक भी होता है। और भी बहुत सारा कारण से होता है mites, तो उनमें से और एक है कि रैबिट्स की बॉडी में फ्रेश एयर और सूर्य किरण यानी सनरेज नहीं पड़ता है, तो उनकी वजह से भी हो सकता है। और फ्रेंड्स, हम सभी लोग जानते हैं कि एक फीमेल रैबिट्स उनका पूरा बॉडी में से फार निकाल के एक गद्दी बनाता है और उसके ऊपर उनका बच्चा देता है। तो फीमेल रैबिट्स के लिए नहाना उतना ज़रूरी नहीं है। अगर कभी डायरिया जैसी कोई बीमारियां हो जाए तो आप फीमेल रैबिट्स को भी नहा सकते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन सिर्फ वाटर से। जो मेल रैबिट होता है तो उनको आप लोग दो से तीन महीने की बाद बाद नहा सकते हो। नहाना ज़रूरी भी होता है क्योंकि इन लोगों का मतलब फार फीमेल की तरह मतलब नेचुरली मतलब फॉल आउट नहीं होता है। तो आप लोग इनको वाटर से या फिर थोड़ा सा बॉडी वॉश से भी नहा सकते हो। और हर एक हफ्ते में एक दिन इनको ब्रशिंग करना ज़रूरी होता है। जो कंघी होता है तो उनमें से इनको जो फार होता है तो उनको ब्रशिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और फ्रेंड्स, ज़्यादातर टाइम पे जो सिक्स मंथ्स के ऊपर जो उम्र है रैबिट्स का, बड़े रैबिट्स, तो उनको ही होता है, बच्चा रैबिट्सों को नहीं होता। तो अब लोग जो रॉक सॉल्ट होता है उसको केज के बाहर रखेंगे तो ही अच्छा होगा, क्योंकि बॉडी में सोडियम का जो बैलेंस होता है वो ज़्यादा बढ़ेगा नहीं।
और कुछ डॉक्टर्सों को ये कहना है कि आप लोग खीरा मत खिलाइए। खीरा यानी बंगाली में जो शौसा कहते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं कि क्यूकम्बर, तो इस इनके जगह आप कोई भी वेजिटेबल्स या फिर फ्रूट्स खिला सकते हैं, कोई बात नहीं। तो ये तो सारा का सारा प्रिवेंशन की बात चले गई और आते हैं अभी ट्रीटमेंट की तरफ। सबसे पहले गाइस आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट, तो उनके लिए कुछ चीज़ चाहिए होगा, जैसे कि कोकोनट ऑयल या फिर वैसलीन, जो पेट्रोलियम जेली होता है। नेक्स्ट आता है हल्दी। अगर आप लोगों के पास हल्दी नहीं है तो आप लोग नॉर्मल जो टर्मरिक पाउडर होता है या जो हल्दी गुड़ा होता है तो उनको आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तुलसी, नीम और लेमन यानी कि नींबू। तो फ्रेंड्स सबसे पहले नीम, तुलसी और हल्दी को आप लोग एक साथ में पेस्ट कर लीजिए और फिर उनके साथ थोड़ा सा कोकोनट ऑयल मिक्स्ड कर दीजिए। जैसे कि इस पिक्चर में आप लोग देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके का वो वाला चीज़ दिखाई पड़ेगा। तो इन चीज़ों को आप लोग एक बार रेडी करके दो से तीन दिन इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पेस्ट को इस्तेमाल करने से पहले आप रैबिट्सों को अच्छे से नहलाइए यानी बाथ दीजिए और उसके बाद आप बेटाडाइन या फिर जो नॉर्मल स्पिरिट होता है, जो अल्कोहल होता है, तो उनके साथ एक कॉटन लीजिए और उसके बाद पूरा बॉडी को अच्छी तरीके से क्लीन कीजिए। जैसे कि कहीं पे भी कुछ डैंड्रफ या फिर कोई या फिर धूल मिट्टी कुछ भी लगे ना रहे। उसके बाद वो जो पेस्ट रेडी किया था आपने, तो उस पेस्ट को लेके सुबह और शाम दो टाइम आप लोगों को पूरा बॉडी में लगाना पड़ेगा इनको। अल्कोहल या फिर बेटाडाइन से आप लोगों को हर दिन उनका बॉडी क्लीन करना पड़ेगा। उसके बाद आप सुबह में या फिर शाम में लगा सकते हैं। तो सुबह में अगर आपने क्लीन कर लिया तो शाम में आपको क्लीन करने की और कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग लगा दीजिए वो वाला जो पेस्ट होता है तो उनको लगा दीजिए। और सिर्फ एक बार ही नहाना ज़रूरी है, मतलब ऐसे नहीं कि आप लोग हर दिन मतलब नहाते रहेंगे। ट्रीटमेंट चालू होने के जो दिन है, शुरुआत का जो दिन, तो उस फर्स्ट डे में ही आप लोगों को उसको नहाना है और एक हफ्ते तक या फिर दो तीन हफ्ते तक उनको नहाना नहीं है जब तक ट्रीटमेंट चलता हो। और ट्रीटमेंट चलने के साथ साथ आप लोगों को हर हफ्ते में दो दिन इन लोगों को नींबू की जो रस होता है, नींबू जूस, तो उनको पिलाना पड़ेगा। हर दिन में आप लोग एक रैबिट को टू एम एल करके लेमन जूस पिला सकते हैं। तो ये जो लेमन जूस होता है इन लोगों को बॉडी को अंदर से हील करता है, वो जो स्किन होता है तो उनको अच्छे तरीके से हील करने लगता है।
क्योंकि हम जानते हैं कि नींबू में बहुत ज़्यादा परिमाण में विटामिन सी होता है और विटामिन सी स्किन के लिए बहुत अच्छा काम करता है। दो से तीन हफ्ते तक ये ट्रीटमेंट करने के बाद आप लोगों को दिखाई देगा कि रैबिट्स को जो स्किन है वो थोड़ा सा मतलब प्लेन हो चुका है और कोई भी फाड़ नहीं है। तो उनके ऊपर आप लोग कोकोनट ऑयल या फिर जो पेट्रोलियम जेली होता है, जैसे कि वेसलिन, तो उसको लगा सकते हैं। तो इनको लगाने से क्या होगा कि उनका स्किन का नमी बना रहेगा और हेयर या फिर फार वो जितना जल्दी हो सके वो अपने आप ग्रो होना स्टार्ट कर देगा। ये था नेचुरल जो आयुर्वेदिक प्रोसेस होता है, तो उनका तो मैंने सारा का सारा बोल दिया। तो आप लोगों को हमेशा ये ट्राई करना है कि केमिकल जितना हो सके, रैबिट्स जो होता है वो थोड़ा सा नाजुक होता है और सेंसिटिव भी होता है, तो इनको जितना हो सके कि केमिकल से दूर रखिएगा, ये उनके लिए भी अच्छा होता है। अभी आते गाइस एलोपैथिक जो ट्रीटमेंट होता है तो उनकी तरफ। एलोपैथिक जो मेडिसिन्स होता है उनको खिलाने की साथ साथ भी आप लोगों को आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट जारी रखना है। ऐसा नहीं है कि मैंने आयुर्वेदिक जो टैबलेट्स खिला दिया तो उनका काम हो जाएगा, ऐसे नहीं। आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट्स हमेशा चलेगा, चाहे आप एलोपैथिक खिला रहे हैं कि नहीं। तो मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, आप लोगों की तरह एक मतलब फार्मर हूँ जो पेट लवर हूँ। तो मैंने कुछ खुद से एक्सपीरियंस किया है और इन सारे के सारे मेडिसिन बहुत अच्छे से काम करता है। वरना आप आ, अगर आपके पास कोई ऑप्शन है तो आप किसी वेटरनरी शॉप पे चले जाइए और या फिर डॉक्टर या फिर फिजिशियन जो होता है तो उनसे आप मदद ले सकते हैं। तो उनका जो मेडिसिन होगा वो और भी बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होगा। तो गाइस सबसे पहले जो मेडिसिन आता है वो है रेनामाइसिन। तो ये टोटल चार आता है एक पैकेट के अंदर। तो आप लोगों को क्या करना है कि इस पैकेट से निकाल के एक एक टैबलेट को वन फोर्थ कर लेना है, यानी कि एक टैबलेट को आप लोगों को चार भाग कर लेना है और एक भाग सुबह खिलाइए, एक भाग शाम को खिलाइए, ऐसे करके दस दिन तक खिलाइए। यानी कि एक टैबलेट आपका दो दिन हो जाएगा एक रैबिट के। इसका ऑल्टरनेटिव अगर सेम कंपोजिशन वाला कोई मेडिसिन हो तो उसको भी आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गाइस नेक्स्ट आता है जो गैस्ट्रिक problem का मेडिसिन ग्राइप वाटर। ये ह्यूमंस का जो बेबी होता है तो उनके लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। कोई भी वेटनरी शॉप या फिर जो मेडिकल शॉप होता है तो उनमें से आप लोगों को मिल जाएगा। इस गैस्ट्रिक problem का जो मेडिसिन है ग्राइप वाटर, तो इसको खिलाने की ज़रूरत है क्योंकि जो रेनामाइसिन होता है वो थोड़ा सा टफ हार्ड टाइप होता है मेडिसिन, तो उसको खिलाने के बाद शायद रैबिट्स का डाइजेशन का कुछ problem हो सकता है। तो उनके लिए ये गैस्ट्रिक जो मेडिसिन होता है तो इनको खिलाना ज़रूरी है। इसकी जगह पे अगर और भी कोई मतलब डॉक्टर अगर सजेस्ट करे तो दूसरा गैस का मेडिसिन भी खिला सकते हैं।
उसके बाद जो मेडिसिन आता है वो है एमेक्टिन वेट या फिर आइवरमेक्टिन। इन दोनों में से एक मेडिसिन आपको कोई भी अगर परचेस कर लिया तो उनमें से काम चल जाएगा। ये जो सारा का सारा मेडिसिन होता है ये एक्सटर्नल यूज़ के लिए होता है, इसको खिलाना नहीं है, बाहर में लगाना है, मतलब लिक्विड टाइप होता है। तो इनको आप लोग फाइव ड्रॉप्स एक दिन में लगा सकते हैं, तीन दिन बाद बाद, मतलब अगर आज लगा लिया तो तीन दिन बाद फोर्थ डेज में आप लोग लगा सकते हैं। और टोटल नौ दिन लगाना है, मतलब तीन दिन बाद बाद ऐसे करके करके आप लोगों को टोटल नौ दिन लगाना है। और अगर mites डिजीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है तो उनके लिए लास्ट ऑप्शन यही होता है कि आइवरमेक्टिन जो होता है तो उनका एक इंजेक्शन रहता है, तो उस इंजेक्शन को आप लोग डॉक्टर की मदद लेके उनसे इंजेक्ट करवा सकते हैं। लेकिन ये एकदम लास्ट क्रिटिकल वाला जो सीन होता है तो वहीं पे इस्तेमाल किया जाता है। रैबिट की तबीयत को अब लोग अंदर से हील करने के लिए मतलब विटामिन सी चाहिए होता है, तो उनके लिए अब लोग लेमन जो नींबू का जूस होता है वो खिला सकते हैं। कैसे खिला सकते हैं वो तो मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ। और अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग कोई भी वेटनरी सबसे विटामिन बी या सी खिला सकते हैं टेन ग्राम्स करके। तो विटामिन बी एंड सी खिलाना ज़रूरी है। I hope कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो अगर कोई नया है, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे सेट करके रखिए, जैसे कि मैं अगर कोई भी वीडियो डालता हूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। और गाइस ये सारा का सारा वीडियो तैयार करने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगते हैं और टाइम भी, तो आप लोग जैसे थोड़ा सा मतलब लव्स एंड सपोर्ट दिखाते हैं तो दिखाते रहिए। उसके बाद गाइस नेक्स्ट वीडियो आएगा, बैक टू बैक दो से तीन वीडियो आएगा, तो आप लोगों को problem बोलते रहिए, मैं वीडियोस बनाता रहूँगा। तो मिलते नेक्स्ट वीडियो में। हर हर महादेव, भारत माता की जय।